हेलो दोस्तों एवं प्यारे बच्चों, एक बार पुनः आपका एक नए क्लास में स्वागत है। आज के लेसन में हम पढ़ रहे हैं class 11th की hornbill बुक के एक चैप्टर, जो फर्स्ट चैप्टर है, जिसका नाम है the portrait of a lady, जो भारत के प्रसिद्ध नॉवलिस्ट और इंग्लिश राइटर Khushwant Singh के द्वारा लिखा गया है। आज की क्लास class 11th के बच्चों के लिए बेनिफिशियल होने वाली है। इसके साथ ही इंग्लिश लिटरेचर में रुचि रखने वाले उन तमाम एस्पायरेंट्स और स्टूडेंट्स के लिए भी आज की क्लास बेहद मायने रखती है, क्योंकि आज जो लेसन हम पढ़ रहे हैं जिसका नाम है the portrait of a lady. चलिए let's begin today's class. The portrait of a lady ये एक शॉर्ट स्टोरी है और जो भारत के प्रसिद्ध और इंग्लिश नॉवलिस्ट और राइटर Khushwant Singh के द्वारा लिखी गई है। Khushwant Singh का जन्म 1915 में पंजाब, जो हाल Pakistan में है, वहाँ पर हुआ। इनकी प्रारंभिक शिक्षा दिल्ली में पूरी हुई। उसके बाद ग्रेजुएट इन्होंने लाहौर के गवर्नमेंट कॉलेज से किया। उसके बाद एलएलबी की डिग्री के लिए ये लंदन चले गए। लंदन से एलएलबी की डिग्री हासिल करने के बाद इन्होंने इंडियन इंडिपेंडेंस से पहले लाहौर के हाई कोर्ट में एक लॉयर के रूप में कार्य किया। बात करते हैं 1947 की, जब इंडियंस, उस समय Pakistan अलग नहीं था और उस समय इंडियन इंडिपेंडेंस के लिए संघर्ष चल रहा था और लगभग 1947 में हमें देश आज़ाद हुआ और उस समय पार्टीशन होता है, इस देश का विभाजन होता है, एक नया देश Pakistan बन जाता है। तो वहाँ से Khushwant Singh उसी समय भारत में नई दिल्ली आ जाते हैं। Khushwant Singh एक प्रसिद्ध उपन्यासकार, जिसे नॉवलिस्ट कहते हैं, और शॉर्ट स्टोरी राइटर रहे हैं। Khushwant Singh ने लेखक जीवन में सबसे पहले एक स्टोरी लिखी जिसका नाम है the mark of Vishnu and other stories, जो 1950 में पब्लिश की गई। उसके बाद लगातार इन्होंने short stories लिखते रहे और उनके बाद में इनका प्रसिद्ध वर्क या फेमस वर्क या फेमस novel आता है train to Pakistan, जो 1956 में पब्लिश हुआ। खासतौर से ये novel India and Pakistan partition पर आधारित था। इस novel के बाद Khushwant Singh रीडर्स की पहली पसंद बन गए थे, क्योंकि ये novel काफ़ी प्रसिद्ध था। उनकी और प्रसिद्ध नॉवेल्स एंड short stories जैसे I shall not hear the nightingale, history of siksh, land of five rivers, इस प्रकार के प्रसिद्ध short stories Khushwant Singh के द्वारा लिखी गई। The the portrait of a lady ये एक short stories है which describes a bond between Khushwant Singh and his grandmother. The portrait of a lady ये Khushwant Singh के द्वारा लिखी गई एक रियल इंसिडेंट है, एक सच्ची घटना है जो अपनी दादी माँ के चरित्र चित्रण पर आधारित है। आज का जो ये लेसन है हार्ड टू लर्न नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसी घटना है जो हर घर में घटित होती है। दादी माँ हर बच्चे की दादी माँ होती है, उस बच्चे और दादी माँ के बीच में किस प्रकार के संबंध रहे हैं। लगभग आप इस स्टोरी को पढ़ेंगे, इस लेसन को पढ़ने के बाद में आप ये जानेंगे कि कहीं ना कहीं ये ये स्टोरी हम पर भी लागू होती है। और एक कहानी वही है जो एक पोते और दादी के बीच में रिश्ता होता है। आज के इस स्टोरी को समझने में किसी भी प्रकार की डिफ़िकल्टी नहीं आने वाली है। हाँ, थोड़ी बहुत डिफ़िकल्टी, अगर कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड है उनको हम साथ में पढ़ते जाएंगे और मैं उन वर्ड को गारंटी के साथ कहता हूँ इसी लेसन में आपको याद करवा दूंगा। इसके अलावा इस लेसन में ज़्यादा या इस शॉर्ट स्टोरी में ज़्यादा कुछ भी नहीं है, इतनी डिफ़िकल्ट लैंग्वेज भी नहीं है कि उसे समझने में परेशानी हो। चलिए आज के इस लेसन को शुरू करते हैं, the portrait of a lady. चलिए आज के टेक्स्ट को करते हैं प्रारंभ। अपनी नोटबुक्स पास में रखें, जो डिफ़िकल्ट वर्ड है उनकी मीनिंग और प्रोनाउंसिएशन उसके साथ में लिखते रहें। The portrait of a lady. चलिए आज के टेक्स्ट को करते हैं प्रारंभ। My grandmother like everybody's grandmother was an old woman. मेरी दादी माँ वैसी ही दिखती है जैसी दादी माएँ होती है, यानी जैसी सबकी दादी माएँ होती है। यहाँ पर एक वर्ड का यूज किया है, आप साथ में पढ़ते जाइए, लाइक। लाइक एक लिटरेरी टर्म्स को यूज किया है, सिमली, जिसे हिंदी में उपमा कहते हैं, एक वस्तु को दूसरी वस्तु के साथ तुलना करना, कंपेयर करना। तो यहाँ पर अपनी दादी माँ की तुलना किससे की है? जो दूसरों की, यानी हम सब की जो दादी माँ है उनसे तुलना की है। और दादी माँ की एक ये एक यूनिवर्सल करैक्टरिस्टिक्स होती है कि वो दादी माँ हमेशा बूढ़ी होती है, ओल्ड होती है, और अपने अपने दादी माएँ सबको प्यारी होती है। She had been old and wrinkled for the twenty years I had known her. पिछले बीस वर्षों से दादी माँ उतनी ही बूढ़ी है और उसके चेहरे पर उतने ही रिंकल्ड है, झुर्रियाँ हैं, जब से मैं उन्हें जानता हूँ। मतलब यहाँ पर राइटर क्या कहता है कि मेरी नज़र में दादी माँ उसी स्टेज पे हैं, न तो उससे ज़्यादा बूढ़ी हुई है, यानी एक ही स्टेज पर दादी माँ की उम्र टिकी हुई है। नेक्स्ट, रिंकल्ड, डिफिकल्ट वर्ड याद करते रहें, W R I N K L E D, wrinkle में झुर्रियाँ, रिंकल मीन्स झुर्रियाँ।
People said that she had once been young and pretty. लोग कहते हैं, अब यहाँ पर Khushwant Singh जो लोग बातें करते हैं, यानी जो बड़े बुजुर्ग थे उनसे सुनते हैं कि लोग कहते हैं कि जो दादी माँ है, she had once, she had once been young and pretty, एक समय दादी माँ युवा, जवान और सुंदर हुआ करती थी। And had even had a husband, और यही नहीं उनके एक पति भी हुआ करते थे। लोग कहते हैं कि दादी माँ एक ज़माने में युवा भी थी, जवान भी थी और सुंदर भी थी, और इतना ही नहीं उनके एक पति भी हुआ करते थे। Next, but that was hard to believe. परंतु यहाँ लेखक कॉन्ट्राडिक्टरी क्रिएट करना चाहता है। खुद को पता है कि खुद का भी दादी के युवा अवस्था के बिना अस्तित्व नहीं था, फिर भी यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्टरी सिचुएशन को क्रिएट करता है ताकि रीडर्स के मन में एक संशय बना रहे कि आखिर इस स्टोरी में आगे क्या है। नेक्स्ट, बिलीव, बिलीव विश्वास करना, हार्ड टू बिलीव मुश्किल से ही विश्वास करना। My grandfather's portrait hung above the mantelpiece. अब यहाँ पर वापस my grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. अब राइटर कह रहा है कि हमारा जो ड्राइंग रूम है, बैठक कक्ष है, उसमें एक चिमनी है, वहाँ जो मेंटल पीस है, मेंटल पीस होती है जो, जो पुराना समय था उस समय क्या होता था कि हर, अ, लाइट वगैरह नहीं होती थी, रूम को हीट देने के लिए, पर हीटिंग के लिए क्या होता था, एक कोने में स्टोव होता था, नहीं ट्रेडिशनल चूल्हा होता था, परंपरागत चूल्हा बनाया जाता था, उसके ऊपर ताक रखी जाती थी ताकि, और उसके पीछे यानी नीचे से एक होल होता था, जो धुआँ है वो बाहर निकल जाए ताकि पूरे कमरे में नहीं फैले। उस ताक के ऊपर, अब वहां पर एबो मीन्स ऊपर, द मेंटल पीस, जो मेंटल पीस मैं ताक कह रहा हूँ यानी चूल्हे या वो चिमनी थी, उसके ऊपर एक जो ताक थी, पट्टी थी, उसके ऊपरी हिस्से में क्या टंगा हुआ था, हंग मिस, याद करना हंग मिस टांगना, यहाँ एक पोर्ट्रेट टंगा हुआ था, एक चित्र टंगा हुआ था, किसका, राइटर के दादाजी का। ड्राइंग रूम का अर्थ होता है बैठक कक्ष या फिर रिसेप्शन हॉल।
अब दादाजी के उस पिक्चर में दादाजी कैसे दिखते हैं इसको यहाँ पर राइटर बताएगा। He wore a big turban, a big turban and loose fitting clothes. दादाजी ने क्या पहन रखा था? वॉर मीन्स पहनना, वॉर मीन्स पहनना। बिग टर्बन, टर्बन का अर्थ है साफा, पोतिया, तो एक बड़ा साफा या पोतिया बाँध रखा था, पहन रखा था। एंड लूज फिटिंग क्लॉथ्स, और ढीले ढाले कपड़े पहन रखे थे। His long white beard, his long, his long white beard covered the best part of his chest. और दादाजी के इतनी लंबी बियर्ड थी, दाढ़ी थी, बियर्ड मीन्स दाढ़ी, कवर्ड मीन्स ढकना, दाढ़ी थी जो छाती के ज्यादातर हिस्से को कवर किए हुए थी। और वो दाढ़ी कैसी थी? वाइट, एकदम सफेद, लाइक सिल्वर। चेस्ट में छाती या फिर वक्षस्थल। And he looked at least a hundred years old, और वो दिखने में लगभग सौ वर्ष के लगते थे। दादाजी देखने में कितने लगते थे? सौ वर्ष के बूढ़े लगते थे। Next, he did not look the sort of person, ये उस वर्ग का, ये दादाजी उस प्रकार के व्यक्ति नहीं लगते थे। Who would have a wife और चिल्ड्रन, यानी दादाजी ऐसे बिल्कुल नहीं लगते थे कि उनके एक पत्नी थी या फिर यहाँ पर और है बीच में, और मीन्स या, या, या उनके बच्चे थे। तो he looked as if he could only have lots and lots of grandchildren, वो तो ऐसे लगते थे कि इनके तो कई संख्या में पोते पोतियाँ या फिर नाती नातिन हो, यानी ऐसे बिल्कुल नहीं लगते थे कि उनके कोई एकाध बच्चा या फिर पत्नी हो। वो तो ऐसे लगते थे कि उनके कई संख्या में पोते पोतियाँ या फिर ग्रैंड चिल्ड्रन हो। Next, as for my grandmother being young and pretty, जैसा कि मेरी दादी माँ युवा या फिर जवान और सुंदर थी, यानी जो लोग कहते थे, the thought was almost revolting, और यही विचार, यही बातें उसमें एक हलचल पैदा करने वाले थे या एक रिवॉल्टिंग थॉट थे, मतलब उनको हिला देने वाली बातें थी कि ये दादी माँ किसी जमाने में जवान और सुंदर हुआ करती थी। नेक्स्ट, रिवॉल्टिंग हलचल पैदा करना, प्रेटी मीन्स खूबसूरत, शानदार, खूबसूरत। She often told us, she often told us of the games she used to play as a child. और दादी माँ, यानी यहाँ ऑथर कहता है कि दादी माँ मुझे, यहाँ पर ये अस में हमें यानी पूरे फैमिली को उन खेलों के बारे में बताया करती थी, उन गेम्स के बारे में बताया करती थी जो अपने बचपन में वो खेलती थी। अब पता नहीं ट्रेडिशनल यानी परंपरागत तरीके से वो पुराने खेल थे, आजकल तो बड़े मॉडर्न खेल आ गए हैं, लूडो। दादी माँ के खेल यहाँ पर Khushwant Singh को पसंद नहीं आ रहे थे। अब देखिए, she often told us of the games, वो प्राय हमें दादी माँ के द्वारा खेले गए जो खेल थे अपने जीवन में बचपन में वो सुनाया करती थी। She used to play as a child, जो बचपन में खेलती थी। दादी माँ जब बचपन में खेल खेलती थी उनका अब इन बच्चों को Khushwant Singh को सुनाया करती थी। That seemed quite absurd and undignified on her part, और वो खेल हमें कैसे लगते थे, एक तरह से बुरे, एब्सर्ड लगते थे और अनडिग्निफाइड, असभ्य। उनकी बातों से पता चलता था कि कितने वो असभ्य खेल थे, क्योंकि आजकल लूडो जैसे मॉडर्न खेल आए हुए हैं, एक जगह से बिना हिले अपन जीत भी सकते हैं। On her part and we treated it, और खेलों की जो बातें दादी माँ बताया करती थी उनको हम कैसे सुनते थे, like the fables of the prophets. ये तो हम ऐसे सुनते थे जैसे कोई पैगंबर हमें कथाएं सुनाता है, फेबल सुनाता है। She used to tell us, जो हमें दादी माँ बताया करती थी। मतलब उन खेलों की बातों को या पुरानी दादी माँ की बातें थी वो Khushwant Singh और परिवार वालों को जब बताती थी तो ये Khushwant Singh यह कह रहे हैं कि हम दादी माँ की बातों को एक तरह से पैगंबर की कथाओं के रूप में मानते थे, जहाँ की त्यों सुनकर इंटरेस्ट लेते थे। कभी-कभी तो ऐसा भी लगता था कि ये खेल कितने एब्सर्ड और अनडिग्निफाइड होते थे। अनडिग्निफाइड मीन्स असभ्य, undignified, U N D I G N I F I D, undignified means असभ्य और एब्सर्ड मीन्स बुरा, खराब। एक बार पुनः इस टेक्स्ट में जो डिफिकल्ट मीनिंग है उनका दोहरान कर लेते हैं। लाइक यहाँ पर सिमली का यूज हुआ है। सिमली वो होती है जिसे हिंदी में उपमा कहते हैं, जब दो वस्तुओं या दो थिंग्स को आपस में कंपेयर किया जाता है। जैसे यहाँ पर दादी, खुद की दादी माँ को दूसरी दादी माँ के साथ में तुलना की गई है। रिंकल्ड होती है, झुर्रियाँ जैसे चेहरे पे होती है वो। और दूसरी बिलीव, विश्वास करना। ड्राइंग रूम का अर्थ होता है बैठक कक्ष। वॉर मीन्स पहनना और हंग मीन्स टांगना। एबव मीन्स ऊपर। टर्बन, टर्बन मीन्स साफा। वाइट बियर्ड मीन्स सफेद दाढ़ी। चेस्ट में छाती या फिर वक्षस्थल। गेम्स तो आपको पता ही है। रिवॉल्टिंग का अर्थ होता है हलचल पैदा करने वाला। एब्सर्ड मीन्स बुरा, खराब।
अनडिग्निफाइड मीन्स असभ्य, फेबल्स मीन्स कथाएं और प्रॉफेट्स मीन्स पैगंबर। आज के लेसन में बस इतना ही। लेसन का अगला पोर्शन अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you for watching today's lesson and be ready for next. Thank you.